दोस्तों, Ayurveda Home Care में अब तक आप देखते आ रहे हैं हर बीमारी के लिए आसान और असरदार घरेलू उपचार। आज भी हम आपके लिए कुछ ऐसे ही नुस्खे लेकर आए हैं। तो स्वागत है आपका एक बार फिर से Ayurveda Home Care में। मच्छर आज की तारीख में इंसान के लिए एक बड़ा खतरा बन गए हैं। मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया आदि ऐसी कई बीमारियां हर साल कई लोगों की जान ले लेती हैं। हम में से ज्यादातर लोग मच्छरों को मारने के लिए केमिकल पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इन केमिकल्स से एलर्जी भी हो सकती है, साथ ही ये हानिकारक भी होते हैं। तो अगर आप इन खतरा पैदा करने वाले जंतुओं से छुटकारा पाने के प्राकृतिक तरीकों की तलाश कर रहे हैं तो हम आपको बताते हैं ऐसे बहुत सारे उपाय। नीम मानव शरीर के लिए लाभदायक होने के साथ ये एक मच्छरनाशक भी है। नीम के तेल में बराबर की मात्रा में नारियल तेल का मिश्रण मच्छर मुक्त रखने का एक प्रभावी तरीका है। इस कीटनाशक मिश्रण को अपने शरीर पर मल लें। ये आपकी त्वचा में एक विशेष गंध छोड़ता है जो मच्छरों को दूर रखती है। ये कम से कम आठ घंटे के लिए मच्छर के काटने से रक्षा करेगा। आप इस मिश्रण का दिया भी जला सकते हैं, इससे मच्छर पास नहीं आएंगे। नींबू का तेल और नीलगिरी के तेल का मिश्रण प्राकृतिक रूप से मच्छर मुक्त रखने का एक बहुत असरदार उपाय है। ये त्वचा पर लगने पर एंटीसेप्टिक और मॉस्किटो रेपेलेंट दोनों के गुण देता है। इस मिश्रण के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि ये प्राकृतिक है। इस मिश्रण का उपयोग करने के लिए बराबर अनुपात में नींबू के तेल और नीलगिरी के तेल का मिश्रण बनाएं और अपने शरीर पर इसका इस्तेमाल करें। मच्छरों से बचाव करने के लिए कपूर का उपयोग अद्भुत काम करता है। अन्य प्राकृतिक उत्पादों की तुलना में ये सबसे लंबे समय तक मच्छर से बचाता है। एक कमरे में कपूर जलाएं और सभी दरवाजे और खिड़कियां बंद कर दें। 15 से 20 मिनट के लिए इसे इस तरह से छोड़ दें और इसके बाद एक मच्छर मुक्त वातावरण पाएं। एक रिसर्च के अनुसार तुलसी मच्छर के लार्वा को मारने में अत्यंत प्रभावी है और मच्छरों को दूर रखने में मदद भी करती है। इसके अलावा आयुर्वेद के अनुसार आप मच्छरों से बचने के लिए बस अपनी खिड़की के पास एक तुलसी का पौधा रखें। ये मच्छरों को घर में प्रवेश करने से रोकते हैं और उनके उत्पन्न होने से रोकथाम करते हैं। सरसों के तेल में अजवाइन पाउडर मिलाकर इससे गत्ते के टुकड़ों को तर कर लें और कमरे में ऊंचाई पर चारों तरफ रख दें। मच्छर पास भी नहीं आएंगे। लहसुन की तीखी और कटु गंध मच्छर को काटने से और यहाँ तक कि अपने घर में प्रवेश करने से भी रोकती है। आप लहसुन की कुछ फली पीसकर पानी में उबाल लें और जिस कमरे में आप मच्छर मुक्त रहना चाहते हैं वहां चारों ओर स्प्रे कर दें।
अब एक खुशबूदार तरीका मच्छरों से बचने के लिए। लैवेंडर फूल की खुशबू अक्सर मच्छरों के लिए बहुत कड़ी है और उन्हें काटने में असमर्थ कर देती है। इसके लिए लैवेंडर के तेल को एक कमरे में प्राकृतिक फ्रेशनर के रूप में छिड़कें या और अच्छे परिणाम के लिए लैवेंडर का तेल या उसे किसी क्रीम के साथ मिश्रण करके अपनी त्वचा पर मल लें। चिकनगुनिया एक तेजी से फैलने वाली बीमारी है। ये एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि मच्छरों के द्वारा फैलता है। इस रोग में तेज बुखार, जोड़ों का दर्द, सिर दर्द, मतली, पीठ दर्द, कब्ज, त्वचा पर चकत्ते, पेट दर्द और गले में खराश आदि जैसे लक्षण देखने को मिलते हैं। इन सभी लक्षणों के बीच जोड़ों के दर्द का लक्षण सबसे प्रमुख है। हालाँकि कुछ दवाएँ काफी हद तक इस दर्द को कम करती हैं, लेकिन इस जोड़ों के दर्द और सूजन से छुटकारा पाने के लिए आप कई तरह के घरेलू उपचारों का सेवन भी कर सकते हैं। आइए जानें ऐसे ही घरेलू उपचारों के बारे में। लहसुन और सजवाइन की फली चिकनगुनिया के इलाज के लिए बहुत बढ़िया है। चिकनगुनिया में जोड़ों में काफी दर्द होता है। ऐसे में शरीर की मालिश किया जाना बेहद जरूरी है। इसके लिए किसी भी तेल में लहसुन और सजवाइन की फली मिलाकर तेल गरम करें और इस तेल से रोगी की मालिश करें। चिकनगुनिया के दौरान दर्द वाले जोड़ों पर लौंग के तेल या लहसुन के पेस्ट को मिर्च के साथ मिलाकर जोड़ों के दर्द पर लगाएँ। ऐसा करने से आपको कुछ ही दिनों में फर्क दिखने लगेगा। साथ ही अगर आप अश्वगंधा का भी सेवन करें तो ये आपके जोड़ों के दर्द को ठीक कर सकता है। प्राकृतिक तेलों से मसाज करने से भी चिकनगुनिया के दर्द में राहत मिलती है। दर्द वाली जगह पर हल्के गर्म तेलों या कपूर, नारियल और लहसुन को मिलाकर बनाए गए तेल से देर तक मालिश करनी चाहिए। कुछ बर्फ को लेकर उसे छोटे से तौलिए में बांध लें। इसके बाद इस कोल्ड कंप्रेस को जोड़ों में लगाएं। इसे कुछ देर तक पैरों में ही रखें। ऐसा करने से आपके जोड़ों का दर्द और सूजन दूर हो जाएगी। चिकनगुनिया के दौरान होने वाले दर्द को दूर करने के लिए विटामिन सी युक्त आहार अधिक लेना चाहिए। इस समय संतरा, कीवी, पपीता, विटामिन सी की गोलियां आदि खाने से काफी आराम मिलता है। गाय के दूध के साथ अंगूर का सेवन करने से भी चिकनगुनिया के लक्षणों में आराम मिलता है। हालाँकि अंगूर लेते समय ये ध्यान रखें कि अंगूर बिना बीज वाले हों और सूखे नहीं हों। गाजर भी जोड़ों के दर्द के लिए लाभदायक होती है। सलाद के रूप में गाजर लेने से आपके शरीर में चिकनगुनिया से होने वाले प्रभाव से लड़ने की क्षमता बढ़ जाती है, जिससे कि जोड़ों में होने वाला दर्द जल्द ही ठीक हो जाता है। आप मिर्च का सेवन करके भी जोड़ों की सूजन को दूर कर सकते हैं। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। आप चाहें तो इसका सेवन करके अपने पैरों की सूजन को दूर कर सकते हैं।
हल्दी को लाखों सालों से दवा के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। अगर आप हल्दी वाले दूध का सेवन करते हैं तो ऐसे में आपकी थकान और जोड़ों का दर्द आसानी से कम हो जाएगा। चिकनगुनिया के दौरान जोड़ों में काफ़ी दर्द होता है, लेकिन अगर आप एक जगह पर ही बैठे रहेंगे तो ये आपके लिए और भी मुसीबत बन सकता है। इसलिए आपको इस दौरान पैरों में स्ट्रेचिंग या एरोबिक्स एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है। ऐसा करने से जोड़ों का दर्द आसानी से कम हो जाएगा। अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Ayurveda Home Care. धन्यवाद।